Good evening uncle, good evening.
ओ कैसे हो इरफान, ठीक हो बेटा?
फिट फिट, आप सुनाएं?
अरे मैं ठीक हूँ रिपोर्ट बेटा।
दुरानी अंकल कैसे हैं आप?
बिस्मिल्लाह का मेरा दामाद आया, कैसे हो?
अल्हम्दुलिल्लाह आंटी, आप सुनाएं?
मैं ठीक हूँ।
आयजा किधर है, उसे बुलाएं, जाना हमने शॉपिंग पे, लेट हो रहे हैं।
आयजा
बैठो तो सही यार, क्या करते हो तुम?
आयजा हैं।
इतनी तेज आते
इरफान भाई आपने शॉपिंग में जाना है, काफी शापर होंगे, मामू को साथ ले आए, इन पे लाद के ले आना।
बकवास नहीं किया करो, हर वक्त मामू से मजाक करते हो।
वैसे माफ कीजिएगा, ये आपके घरेलू मामलात हैं, लेकिन इसके बावजूद मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा जो बहुत आम है हर घर में बहू की इज्जत का मयार कुछ और है और दामाद की इज्जत का मयार कुछ और है।
जी।
यानी बहू को खामखा के ताने सुनने को मिल रहे होते हैं और दामाद को खामखा उसकी तारीफ की जा रही होती है।
हाँ। हाँ जी।
यस this is true. दामाद की तारीफ पे तारीफ हो रही होती है। बेशक दामाद तीलियों से बना हुआ टार्जन क्यों ना हो।
हाँ दुरानी भाई, आप क्या कह रहे हैं हमारे दामाद को?
वो मैं तो बहन जी अपने दामाद को कह रहा हूँ, उन्नीस बीस ही है, बल्कि साढ़े उन्नीस बीस है।
दुरानी अंकल की बातें मुझे बहुत अच्छी लगती हैं।
जी बेटे, अच्छी भी करता है और सच्ची भी करता है।
इरफान भाई हमने गजरेला बनाया है, अगर आप कहें तो मैं आपके लिए ले आऊं?
नहीं यार रहने दो, आयजा को भेजो।
जी
मेरे लिए थोड़ा सा ले आओ।
आ, इसके लिए ले आओ थोड़ा सा दाबड़े में डाल के।
शरफू ये हमारे कमरे में रख के आओ।
जी,
ओ सनी बेटा बैठ जाओ, थोड़ा रेस्ट कर लो। तुमने माशाल्लाह शरफू को थैले उठा के पकड़ाए हैं।
इरफान मैं कब से आपका इंतजार कर रही हूँ, आपने इतनी देर कर दी आने में, चले जल्दी।
आयजा बेटा इरफान का हाथ मजबूती से पकड़ना है, मार्केट जा रहे हो वहां बिल्ली भी घूम रही होगी।
जी अंकल। ओहो दुरानी अंकल।
दुरानी भाई क्या करते हैं आप? वो दामाद है हमारा, फैमिली में तो आप मजाक करते रहते हैं, वो बाहर से आया हुआ है।
कुछ नहीं होता, अपना बच्चा है, बात में अपनायत होनी चाहिए, कोई गुस्सा नहीं करता।
मामू आइए, आपके लिए दूध ही बना दिए।
अच्छा
दूध ही बना दिए?
साहब जी कह रहे थे कि मुझे जरा कमजोरी फील हो रही है, दूध में बादाम और पिस्ता डाल के उबाल दें।
ओ, इसे जिस्मानी कमजोरी नहीं है, इसे ईमान की कमजोरी है। बस रोजा नहीं रखना चाहता ना, इसलिए करता है बात।
वैसे मैं दुर्रानी साहब की इस बात से इत्तेफाक करता हूँ, अपनाइयत होनी चाहिए, कोई गुस्सा नहीं करता, मोहब्बतें ही फैलती हैं।
हाँ जी।
अच्छा हम करते क्या हैं, दामाद को खामखा सुरखाब के पर लगा देते हैं और बहू के लगे सुरखाब के पर उतार देते हैं।
हाँ जी।
सौ फीसद दुरुस्त बात की है आपने।
ये खामखा की इज्जत या खामखा की जो बेइज्जती है ये जेलसी और नफरत पैदा कर देती है फैमिली के अंदर।
जी,
बिल्कुल।
और कोई ऐसी बात नहीं होती, बड़ी प्यारी होती है फैमिली, बड़े प्यारे होते हैं सारे रिश्ते।
बिल्कुल।
जाओ अब्दुल सलाम बेटे, जाके दूध ही पियो।
उठा जाएगा, इतनी कमजोरी तो नहीं ना?
नहीं बेटा, तुमसे ज्यादा नहीं है।
शरफू जी, पानी वाला पाइप लेके आओ, एक सिरा मामू को दो और दूसरा सिरा दूधी वाले पतीले में डालो। मामू यहाँ बैठ कर दूधी का हुक्का पियेंगे।
नाज़रीन, यहाँ लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।
सम्मी मेरी वार मैं वारी, मैं वारी यानी सम्मी, सम्मी मेरी वार मैं वारी, ये भुट्टो।